Good morning students, I am Doctor Pooja Saxena, Geography Department, Government College Bundi. हमारे paper Geography of India Bharat का भूगोल के अंतर्गत हम हरित क्रांति Green Revolution को पढ़ रहे थे। हमने जाना कि हरित क्रांति को वस्तुतः उच्च गुणवत्ता बीजों के प्रयोग के द्वारा प्राप्त कृषि क्षेत्र में अभूतपूर्व खाद्यान्न वृद्धि और खाद्यान्न आत्मनिर्भरता के रूप में देखा जाता है। 1950 से 1960 के दशक में होने वाला ये क्रांतिकारी परिवर्तन हरित क्रांति के नाम से जाना गया। आ, हम डिस्कस कर रहे थे कि वो कौन से कंपोनेंट्स हैं, जो वो कौन से घटक हैं जो Green Revolution हरित क्रांति में सहायक बने। हमने 12 कंपोनेंट्स को डिस्कस किया था। ये थे number one, high yielding varieties of seeds, यानी बीजों की अधिक उपज देने वाली किस्में। नंबर टू, इरिगेशन यानी सिंचाई। Number three, use of fertilizers, विशेषकर केमिकल फर्टिलाइजर्स यानी रासायनिक उर्वरकों के प्रयोग को बढ़ावा देना। Number four, use of insecticides यानी जो कीटनाशक हैं उनके उनका प्रयोग करना। Number five, command area development programme sorry development कि जो डैम एरिया है उसका जो उसकी जो सराउंडिंग है उस, उस सराउंडिंग में पड़ने वाला जो एरिया है उसका बहुमुखी विकास हो उस दृष्टि से। Number six, consolidation of holdings की जो स्वामित्व है वो छोटा नहीं हो, उसे मिला दिया जाए जिससे होल्डिंग्स बड़ी हो और उत्पादन में आत्मनिर्भरता भी आए और वृद्धि भी हो। Number seven, land reforms. Number eight, supply of agricultural credit. Number nine, rural electrification, गांव में विद्युतीकरण को बढ़ावा देना। Number ten, rural roads and marketing, ग्रामीण क्षेत्रों में सड़कों का सुव्यवस्थित विकास और विपणन की पर्याप्त सुविधाएं उपलब्ध करवाना। नंबर इलेवन, फार्म मैकेनाइजेशन, खेतों में यंत्रीकरण को बढ़ावा देना। And number twelve, agricultural universities, कृषि विश्वविद्यालयों को विकसित करना। तो इन ट्वेल्व कंपोनेंट्स के द्वारा हरित क्रांति Green Revolution के प्रभाव को भारत में देखा गया। इसका क्या प्रभाव पड़ा वो हम देखेंगे। Like other developing countries, Green Revolution has influenced the economy and way of life in India to a great extent, as is evident from the from these points.
भारत, न सिर्फ भारत बल्कि जो दूसरे विकासशील देश हैं वहाँ सभी की अर्थव्यवस्था को प्रभावित किया हरित क्रांति ने और जीवन शैली को भी कहीं ना कहीं प्रभावित किया। जैसे हम भारत के संदर्भ में देखें तो हरित क्रांति का ये इम्पैक्ट रहा कि यहाँ जो कृषि उत्पादन था उसमें इंक्रीज देखा गया, increase in agriculture production. The introduction of Green Revolution in 1967-68 has resulted in phenomenal increase in the production of agricultural crops, especially in food grains. From 1967 onwards, the Green Revolution aimed at bringing benefit from Green Revolution, uh, maximum benefit from Green Revolution. The production of wheat increased by more than three times between 1967 to 68 and 2003 to 4, while the overall increase in the production of cereals was only two times. On account of this reason, it is said that the Green Revolution in India is largely the wheat revolution. देखिए, कृषि उत्पादन निश्चित रूप से बढ़ा। भारत के संदर्भ में बात करें तो उन्नीस सौ सड़सठ अड़सठ में से ले, लेकर 2002, 2003, 2004 तक जो गेहूं उत्पादन था उसमें तीन गुणा की बढ़ोतरी हुई। हम कहें कि ग्रीन रिवॉल्यूशन नहीं था, ये गेहूं क्रांति थी, क्योंकि भारत में विशेष रूप से खाद्यान्न और खाद्यान्नों में भी गेहूं के उत्पादन, जो कि यहाँ का मेन सेरियल है, उसके उत्पादन में अभूतपूर्व प्रगति हुई। नंबर टू, ग्रीन रिवॉल्यूशन का इम्पैक्ट हम प्रॉस्पेरिटी ऑफ फार्मर्स के रूप में देख सकते हैं। किसानों की समृद्धि में वृद्धि हुई। With the increase in farm production, the earnings of the farmers also increased and they become became prosperous. This has especially been the case with big farmers having more than 10 hectares of land. Uh, किसानों को सक्षम बनाया जिनके पास बड़े होल्डिंग्स थे। विशेष रूप से उनकी बात करें तो uh, उनकी जो पोजीशन थी भारत में uh, वो एकाएक जो सामाजिक परिदृश्य था उसमें बहुत बदल गई। Number three, reduction in import of food grains. खाद्यान्नों के लिए जो आयात पर निर्भरता थी वो घट गई। The main benefit of green revolution was the increase in the production of food grains, as a result of which there was a drastic reduction in their imports. We are now self-sufficient in food grains and have sufficient stock in the central pool.
Um, sometimes even we are in a position to export food grains also. The per capita net availability of food grains has also increased from 395 grams per day in early 1950s to the level of 436 grams in 2003. So this, in spite of the rapid increase in population, uh, जनसंख्या में तीव्र वृद्धि के बावजूद हरित क्रांति का ही ये निष्कर्ष देखिए कि 1950 में जहाँ तीन सौ पचानवे ग्राम प्रतिदिन हमारी जो अवेलेबिलिटी थी पर कैपिटा, वो 2003 में 436 ग्राम हो गई के स्तर पर पहुँची। आ, हम आयात मतलब हमारा मिनिमाइज हो गया और यहाँ तक कि हम खाद्यान्न निर्यात जैसी स्थिति में भी पहुँचे। नंबर फोर, कैपिटलिस्टिक फार्मिंग, पूंजीवादी खेती। Big farmers having more than 10 hectares of land have tended to get the maximum benefit from Green Revolution. Uh, technology by investing large amounts of money in various inputs like HYV seeds, fertilizers, machines, etc. So this has encouraged capitalistic farming. Uh, कृषि का जो स्वरूप था वो परिवर्तित हुआ, उसका एक uh, पूंजीपति स्वरूप विकसित हुआ। विशेष रूप से वो किसान जिनके पास दस हज़ार हेक्टेयर से ज़्यादा भूमि थी, उन्होंने हरित क्रांति को पूर्ण रूपेण अपनाया। उच्च उपलब्धता, उत्पादकता देने वाले बीजों का प्रयोग, सिंचाई का प्रयोग, मशीन्स का प्रयोग, और नतीजा ये निकला कि जो खेती थी वो उसने कैपिटल बनाया और वो एक कैपिटलिस्टिक फार्मिंग में चेंज हो गई कम्युनल फार्मिंग से। Plowing back of profit. The introduction of Green Revolution helped the farmers in raising their level of income. Wiser farmers plowed back their surplus income for improving agricultural productivity. This led to further improvement in agriculture. According to a study conducted by Punjab Agriculture University, Ludhiana, farmers plow back about 55% of their income for agricultural progress. जो उत्पादकता थी उसका फिर से निवेश किया जाना आ, किया गया जो बुद्धिमान किसान थे उनके द्वारा, और क्रमशः इस कदम ने कृषि उत्पादकता को आगे बढ़ाया। देन इंडस्ट्रियल ग्रोथ, औद्योगिक वृद्धि। Green Revolution brought about large scale farm mechanization, which created demand for different types of machines like tractors, harvesters, threshers, combines, diesel engines, electric motors, pumping sets, etc.
जब कृषि का यंत्रीकरण हुआ तो इन विभिन्न यंत्रों के लिए यंत्रों की डिमांड उठी और उस डिमांड को पूरा इंडस्ट्रियल मैन्युफैक्चरिंग के द्वारा ही किया जा सकता है। साथ ही साथ डिमांड बढ़ी केमिकल फर्टिलाइजर्स की, पेस्टिसाइड्स की, वीडीसाइड्स की, वो भी बढ़ी। तो कहीं ना कहीं जो इंडस्ट्रियल ग्रोथ थी वो उससे सीधे सीधे प्रभावित हुई। नंबर सेवन, रूरल एम्प्लॉयमेंट, ग्रामीण रोजगार। While on one hand, large-scale employment was feared due to mechanization of farming with the introduction of Green Revolution technology in India, there was an appreciable increase in the demand for labor force due to multiple cropping and use of fertilizers. यद्यपि यंत्रीकरण के द्वारा मानव श्रम सीमित हुआ, लेकिन जो हमारा फसलीकरण, जो बहुगुणी फसलीकरण था, मतलब बार बार जो क्रॉपिंग पैटर्न यूज़ किया जा गया या यूज़ ऑफ जो फर्टिलाइजर्स थे, उसके कारण मानव श्रम को की भी आवश्यकता हुई। According to Gobind Thakral, Green Revolution has generated lakhs of new jobs in Punjab. Almost 15 lakh poor people from the uh, from the regions of Bihar, Eastern UP and Odisha uh, work here. They not only earn their bread and butter, but take uh, back some new ideas and technology. Um, मतलब हरित क्रांति के फलस्वरूप जो कृषि उत्पादन में अभूतपूर्व प्रगति थी, उसके फलस्वरूप न सिर्फ पंजाब के बल्कि विभिन्न दूसरे राज्यों से प्रवासी मजदूर इन क्षेत्रों में आए और वो न सिर्फ उन्होंने कमाया बल्कि वो नए आइडियाज़ और टेक्नोलॉजी अपने क्षेत्र में लेकर गए। तो हम जो रूरल एम्प्लॉयमेंट था उसको बढ़ावा मिला। And number eight, change in the attitude of farmers. किसानों का जो दृष्टिकोण था वो बदला। The Indian farmer had remained illiterate, backward and traditional and had been using conventional methods of cultivation since the early times. But Green Revolution has brought about a basic change in his attitude and towards farming. Uh, the way he has readily adopted the Green Revolution technology has exploded the myth that the Indian farmer is basically traditional bound and does not use new methods and techniques. भारतीय किसानों के विषय में कहा जाता है कि वो परंपरागत कृषि पसंद करते हैं और वो नए परिवर्तनों के पीछे इतने उन्मुख नहीं होते क्योंकि वो अशिक्षित हैं या पुरातन पंथी सोच रखते हैं। लेकिन हरित क्रांति के फलस्वरूप दुनिया ने देखा कि भारतीय किसान ने किस तरह से न सिर्फ टेक्नोलॉजी को अडॉप्ट किया बल्कि उत्पादन और किस प्रकार से इम्प्रूव हो सकता है की दिशा में भी विभिन्न जो वर्कशॉप्स थीं उनका सहारा लिया और उनके साथ सहयोग किया। Wolf Ladejinsky has rightly concluded that where the ingredients for new technology are available, no farmer denies their effectiveness. The desire for better farming methods and a better standard of living is growing, not only among the relatively small number of affluent farmers using the new technology, but also among countless farmers still from outside looking in. Uh, ये बहुत पॉपुलर कथन है वुल्फ लेजेंस्की का। उन्होंने कहा कि ये जब नई तकनीक उपलब्ध होती है तो किसान कभी भी उसका उपयोग करने के लिए मना नहीं करते। उसकी जो इफ़ेक्टिवनेस है, उसका जो प्रभावीकरण है, वो और प्रेरित करता है नए मेथड्स को ऑप्ट करने के लिए, क्योंकि उससे जीवन स्तर की गुणवत्ता भी बढ़ती है। और आ, कोई भी ऐसा किसान नहीं है जो कि नई टेक्नोलॉजी को को उसके साथ कोऑपरेट नहीं करता, बल्कि आ, कुछ उसमें इन्वॉल्व होते हैं और कुछ बाहर से देखते हैं और फिर उसमें बाद में जाकर इन्वॉल्व होते हैं। तो हरित क्रांति का जो इम्पैक्ट था भारत में, वो हमने विभिन्न रूपों में देखा कि भारत खाद्यान्न उत्पादन में आत्मनिर्भर हुआ, यहाँ के किसान समृद्ध हो गए, हमारी खाद्यान्न में आयात निर्भरता खत्म हो गई, बल्कि हम निर्यात भी करने लगे। हमारा कृषि का जो स्वरूप था वो कैपिटलिस्टिक हो गया कम्यून उससे। इसके अलावा हमारी औद्योगिक वृद्धि हुई, ग्रामीण रोज़गार बढ़ा और जो किसानों का जो दृष्टिकोण था उसमें बहुत बड़ा फ़र्क आया। ये बहुत बड़ा फ़र्क है भारतीय परिदृश्य में देखा जाए तो, जहाँ किसानों को गरीब और अशिक्षित श्रेणी में माना जाता था, वहाँ उनमें एकदम ट्रांसफॉर्मेशन हुआ। उसका पूरा पूरा श्रेय हरित क्रांति, Green Revolution को दिया जाता है। लेकिन there were some demerits और problems also regarding Green Revolution. Green Revolution is a unique event in the agricultural history of independent India. This has saved as uh, from the disasters of hunger and starvation and made our peasants more confident than even before. But it has its own inherent deficiency segments. हरित क्रांति ने निश्चित रूप से स्वतंत्र भारत को एक कृषि इतिहास प्रदान किया। हमारे किसान उन आपदाओं से बचे जो कि भूख या अकाल जैसी समस्याओं को जनित करती है। लेकिन निश्चित रूप से कुछ ऐसी चीज़ें भी थीं जो कि जिन्हें हम डिमेरिट्स के तौर पर हरित क्रांति के दोष के रूप में देख सकते हैं। जैसे हम देखें इंटर क्रॉप इम्बैलेंस।
The effect of Green Revolution is primarily felt on food grains. Although all food grains including wheat, rice, jowar, bajra and maize have gained from the Green Revolution, it is wheat which has benefited the most. It has wrested arrears from coarse cereals, uh, pulses and oil seeds. Uh, विभिन्न खाद्यान्नों में गेहूं जो था उस पर प्रमुखता से ध्यान दिया गया। परिणाम ये हुआ कि क्रॉप इम्बैलेंस जनरेट हुआ, uh, जो कि बहुत अनइकोनॉमिक साबित हुआ। The result is that an excess of production in two main food grains, wheat and rice, and shortages in most other others today prevail side by side. Um, क्योंकि लाभ लेना सभी की नैसर्गिक प्रवृत्ति होती है, तो जो मुख्य उत्पादन थे गेहूं और चावल, जब उस पर जोर दिया गया तो जो दूसरी क्रॉप्स थी वो सब साइड हुई। Major commercial crops like cotton, jute, tea and sugar cane are also almost untouched by the Green Revolution. Uh, जो दूसरी व्यापारिक फसलें हैं जैसे कपास, जूट, चाय, गन्ना, इन्हें अछूता रखा गया हरित क्रांति के अंतर्गत।